Hello everyone, welcome to Global Online, this is Ankitah Sot, so students, Madhya Praday said Paper 1 में आज़का एब बहुत important topic है, जिसका नाम है Nature of Communication. So, Communication यानि कि संचार का क्या nature होता है, ये सारे concepts हम MCQs की मदद से clear करने वाले हैं. इस सीरीज में जो भी MCQs हैं, ये आपके upcoming examination में as a test भी पूछे चा सकते हैं, और उसकी detailed explanation जो मैं आपको बताऊंगी, वो भी definitely exam में आप लोगों को बहुत मदद करेगी. So, इसी के साथ students, MPSET Paper 1 preparation के लिए full syllabus test series हमने launch की है, जिसके साथ हम आपको 100% selection की guarantee देते हैं. Exam का क्या pattern है, क्या latest syllabus है और क्या difficulty level है, इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए, इसमें हमने questions बनाई है, and इसमें से आपको questions as it is देखने को मिल सकते हैं. So, हम यही expect करते हैं कि 25 से 30 questions इस test series में से आपको exam में जरूर देखने को भी लेंगे. So, इसमें आपको 40 से भी जादा test मिलते हैं, and हर एक test में 50 questions हैं, जो की English और Hindi दोनों ही languages में available है. साथ ही आपको full syllabus यानि की total 10 units के short notes में हम provide कराते हैं, जिससे की आपके सारे concepts भी clear हो जाएंगे. So, students, आप लोगों के लिए यह best option है, इस कम समय में smart way में कैसे तैयारी करनी है, यह test series से आप लोगों को पता चल जाएगा. तो आप आज ही numbers पर contact करके इसको join कर सकते हो, और इसके लिए आपको सिरफ एकी बार fees pay करनी है, वो भी सरफ 999 और उसके साथ ही मैं आपको यह भी surety देती हूँ, कि इसके अलावा आपको MPSet Paper 1 के लिए कहीं भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है. इसके लावा फ्री सेशन के लिए आप लोग Global Online आपको भी डाउनलोड कर सकते हो, बिलकुल फ्री आप है, और इसको डाउनलोड करने का link description box में मिल जाएगा. इसके question है, which of the following are the characteristic feature of communication? So, communication के features या उसकी characteristics पे जाने से पहले आपको मैं बताना चाहती हूँ, कि communication exactly क्या होता है? So, अब मान लीजे, दो लोग है A and B. A person ने, जो है, A जो है कोई teacher है, and B जो है वो कोई student है, ठीके? person A ने person B को you just in it examination के बारे में information दी, कि exam क्या होता है, क्या इसके benefits होते है, and person B ने उसको अच्छे से समझ लिया, and फिर person B के mind में query आई, कि next exam कब होगा, ठीके? तो ये क्या है? ये दोनों आपस में बात चीत कर रहे हैं, तो इसको communication बोला जाता है, इसका topic कुछ भी हो सकता है, यहाँ बे तो जैसे मैंने exam का example दिया है आप लोगों को, ये लोग हो सकता है, movies के बारे में बात कर रहे हो, ये लोग हो सकता है, कई घूमने जाने का plan कर रह जिसमें पहली बोलती है, communication involves exchange of ideas, facts and opinions, यानि कि communication में विचार, तत्य और जो भी opinions होते हैं, किसी particular topic को लेकर कि किसी का जो thought होता है, उसको बदला आदान-प्रदान किया जाता है, इक बुसरे तक वो चीज़े share की जाती है, तो ये option बिलकुल correct है, दूसरा option बोलता है, communication involves both information and understanding, यानि कि देखो, जैसे मैंने same example आपके लिए मैं लेकर के आती हूँ, A ने कोई information B को दी थी, ठीके, so information तो हो गई, अगर B person जो है, वो उस चीज़े को अच्छे से समझ जाता है, तो वो understanding है, तभी एक communication को successful communication माना जाता है, so this according statement 1 and statement 2 दोनों ही correct है, तीसरे statement बोलती है, communication is a continuous process यानि कि ये एक सतत प्रक्रिया है, एक लगातार चलने वाली चीज़ है, जैसे मा लीजिये, मैं हूँ person A, मैंने B को कोई secret बात बताई, लेकिन B ने क्या किया, वो बात C को बता दी, C ने वही बात D को बता दी, और हट फिर के D ने वो बात मुझे बता दी, तो ये क्या है, ये continuous process है, अब जैसे मैं आप लोगों को ये जैसे net exam की information दे रही हूँ, आप वो information आगे किसी को दोगे, अगर आप teacher हो तो आप बहुत से students को एक साथ वो information दोगे, तो communication हो रहा है ये teachers और students के बीच में, जो कि ए continuous process होता है, तो ये statement भी बिल्कुल correct है, next statement बोलती है, communication is a circular process, ठीक है, जैसे कि इसी example में, जैसे third statement में मैंने समझाया, तो वही यहाँ पे बोला गया है, कि ये एक circular process है, तो इस according देखें, तो right answer क्या है, right answer here is option number 1, that is A, B, C and D. So, next question पर पढ़ते हैं, यहाँ पर पूछा गया है, which of the following set of statements is correct for describing the human communication process? So, यहाँ पर हमें 6 statements given है, हमें बताना है कि human यानि कि जो भी person A है, B से बात कर रहा है, एक person चाहे 10 लोगों से बात करता है, तो उसमें correct statement उसके regard में कौन सी है? यहाँ पर अलग से define नहीं किया गया है, कि यहाँ पर one to one communication हो रहा है, या फिर एक person आगे 50 लोगों के साथ बात कर रहा है, यह mention नहीं किया गया है, so general statements हम लोगों को लेनी है, ठीक है? इसमें first statement बोलती है, non-verbal communication can stimulate ideas, तो देखो students, non-verbal और verbal, ठीक है, दो चीज़े होती है, verbal and non-verbal, गैर मोखिक और मोखिक, verbal होती है, जो कि हम लोग किसी को बोल कर समझाते है, non-verbal होती है, जो बोली नहीं जाती, जिसमें कि सिरफ हम लोग क्या करते हैं, इशारे से बात करते हैं, किसी person को हम इशारा करते हैं, चाहे वो हाथों से इशारा हो, चाहे वो आँखों से इशारा हो, वो non-verbal में आता है, तो पहली statement इसमें बोलती है कि जो इशारों वाली language होती है ये बहुत से ideas को generate करने में हमें मदद करती है ठीक है तो ये वाली statement क्या है ये वाली statement बिल्कुल correct है दूसरी statement बोलती है communication is a learnt ability यानि कि बातचीत करना जो है वो सीखा जाता है ठीक है ये statement भी बिल्कुल correct है दूसरी statement बोलती है communication is not a universal pancreas ठीक है यानि कि क्या बोला गया है इसमें कि संचार एक सार्वभॉमिक रामबान नहीं है और चौथी statement बोलती है communication cannot break down communication को रोका नहीं जा सकता ये इसमें पूछा गया है ठीक है लेकिन communication को रोका भी तो जा सकता है बीच में जैसे मैंने previous question में example लिया था A ने कोई बात B को बताई B ने कोई बात C को बताई हो सकता है C वो secret को रख ले वो आगे D को बताए ही ना तो communication को break down भी किया जा सकता है तो ये statement गलत है यहां तक sorry break इसमें पूछा गया है कि communication cannot break down तो ये statement बिलकुल correct है तो 1, 2, 3 and 4 ये सभी statements बिलकुल correct है so right answer है यहां पर option number C तो यहां पर देखते हैं बाकी की दो statements क्यों incorrect है क्योंकि इसमें बोला गया है more communication means more effective learning by students तो यानि कि इसमें बोला गया है जादा बातचीत करेंगे तो जादा effective learning होगी ऐसा तो नहीं होता है तो जो भी values classroom में students को सिखाई जाती है उसका कोई role नहीं होता उसका कोई issue नहीं होता students को अगले question पर पढ़ते हैं इसमें बूचा गया है you are supposed to know your so अब देखो classroom communication की बात यहाँ पर की गई है अभी तो हमारी क्या चल रही है online classes चल रही है लेकिन आज से पहले क्या था आज से पहले offline classes हम लेते थे तो एक student ठीक है माल लीज़े यहाँ पर 50 students है and सिरफ एक ही teacher है है न ऐसा ही होता है so एक अच्छा classroom communication कब माना जाता है जब audience emotions audience के emotions से हम लोग जुड़े हो जब एक teacher और students आपस में emotionally attached होंगी तो क्या वह एक अच्छा communication होगा तीसरा है silent cues यानि की मौन संकेत देना तीसरा है artful pauses and चौथा है counter arguments so इसमें देखो right answer जो है वो है option number 3 अब देखो students जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ क्या हो रहा है मैं बीच बीच में pause ले रही हूँ कुछ एक statement बोलने के बाद में थोड़ा सा चाहे एक से दो second जादा नहीं एक से दो second का हम pause लेते हैं जो कि बहुत important होता है students को ये identify करने के लिए कि अब हमारी अगली statement शुरू हो चुकी है अगर हम लोग ये artful pause ना ले बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता कि कहां पे हमें रुकना है किसी statement के बाद कहां पे हमें continue रहना है इसकी वज़े से क्या होता है पूरी statement का मतलब ही change हो जाता है अगला question है effective communication needs a supportive अब देखो effective communication यहाँ पे यह नहीं बोला गया कि class में communicate हो रहे हैं किसी पार्क में communicate कर रहे हैं किसी की घर में बैठके हम communicate कर रहे हैं कुछ नहीं बोला है बस यह बोला है कि एक प्रभावी संचार के लिए सहायت की अवशक्ता होती है तो किस सहायت की अवशक्ता होती है economic environment यहाँ पे answer already आप देख सकते हो ठीक है यहाँ पे पूचा गया है economic environment याणी कि किसी की आर्थी क स्थिति क्या है दूसरा है political environment याणी कि राज़नितिक वातावरण होना चाहिए तीसरा है social environment और चौथा है multicultural environment तो यहाँ पे social environment यानि कि समाजिक वातावरण बहुत important होता है communication को अच्छा बनाने के लिए अब देखो क्या है जैसे मान लीजे मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ आप लोग किसी और teacher से भी पहले पढ़ चुके होंगे तो यह भी एक social environment का part होता है कि हम लोग जैसे लोगों के बीच रहते हैं हम लोग वैसे ही communicate करते हैं वैसे ही हमारी effective communication बढ़ती जाती है अगर मान लीजे मैं थोड़ा टपोरी style में आपको बढ़ाती यह मेरी communication skills में भी हो सकता है कुछ को अच्छी नहीं लग रही होंगी तो वो क्या है वो एक effective communication नहीं माना जाता तो एक social environment होना इसके लिए समाजिक वातावरन होना इसके लिए बहुत important है कि कैसे समाज में हम रह रहे हैं कैसे लोगों से हम पढ़ रहे हैं और कैसे लोगों के साथ हम लोग बातचीत कर रहे हैं that is very important अगला question है in the process of communication which one of the following is in the chronological order so chronological order यानि कि देखो हिंदी में मैं आपको बताती हूँ संचार की प्रक्रिया में निमन लिखित में से कौन सा कालानू क्रमिक क्रम में है यानि कि अगर देखो दो लोग बातचीत कर रहे हैं फिर से मैं A और B की बात करती हूँ या फिर जैसे हम teacher है मैं आपकी teacher हूँ अंकिता आप मेरे student हो XYZ हम लोग आपस में बातचीत कर रहे है तो सबसे पहले बातचीत करने के लिए कौन सी चीज हमें important होती है तो सबसे पहले बातचीत करने के लिए एक communicator की जरूरत है अब मालीजे कि मैं अकेली हूँ तीक है मैं आप लोगों को पढ़ाना चाती हूँ लेकिन मेरे live lecture में कोई भी नहीं आया सुपोज एक भी person मेरे live lecture में नहीं आया तो मेरे पास कोई communicator ही नहीं है तो सबसे पहले किसी भी communication के लिए communicator यानि की साथी की जरूरत है जिससे हम बातचीत करें अब A को अपना साथी B तो मिल गया जिससे वो बातचीत करना चाता है उनके पास कोई topic भी होना चाहिए कोई message भी होना चाहिए जिससे वो बात करें अगर उनके पास बातचीत करने का कोई topic ही नहीं है तो वो क्या करेंगे वो चुकचाप से बैठे लेंगे तीसरी चीज़ होती है medium कि कैसे वो बातचीत करने वाले हैं वो face to face बात कर रहे है या फिर वो लोग mobile phone में बात कर रहे है या फिर वो लोग chat कर रहे है तीसरा आता है receiver यानि कि अब मालीजिए कि person A बोल रहा है कुछ भी लेकिन person B एक communicator तो है लेकिन वो receive ही नहीं कर पा रहा उसकी बात को वो समझ ही नहीं पा रहा उसकी बात को कि ये क्या कहना चाता है और चौता है effect effect के बारे में कब पता चलता है जब person B उसकी बात को अच्छे से समझ जाएगा और उसको वो feedback देना शुरू कर देगा आपको पता है कई बार ऐसा आपके साथ भी जरूर हुआ होगा कि जैसे मैं कुछ बोले जा रही हूँ बोले जा रही हूँ जब person B जो है सामने वाला जो है उसका response देने शुरू कर देगा चाहे वो अपना उसके उस बात पर कोई review देता है चाहे वो उस बात पर कोई भी हमें डांट देता है चाहे वो उस बात पर अच्छा है कुछ भी बोले बस feedback दे that is called effect system ठीके? so communication I hope students यहां से आपका बिल्कुल clear हो चुका है so आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि communication क्या होता है तो अगर आप लोगों का communication का basic बिल्कुल clear हो चुका है तो आगे आने वाले lectures definitely आप लोगों को बहुत इसी लगेंगे and बहुत ही इसी तरह से interesting way में मैं आपको पढ़ाऊंगी तो students next question पे जाने से पहले अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है आपको कोई भी query अभी तब के five questions में नहीं है तो please comment कर दीजे ताकि मैं daily आप लोगों के लिए इसी तरह के sessions ले करके आओ ठीके? so next question जो है ये आप students के लिए एक homework question है ये हर एक वीडियो में मैं आपके लिए ले करके आओंगी जिसका answer उसके next lecture में मैं आपके लिए आपको बताओंगी ठीके? तो देखो ये question अभी के previous five questions पर based है जिसका answer आप लोग मुझे comment करके बताओगी so इस question में बोला गया है a good communicator is the one who offers to his audience so एक अच्छा communicator कब होता है? माल लीजिए person A है उसकी audience में 100 लोग है उसकी class में 100 लोग है तो वो एक अच्छा communicator कब होगा? जब वो audience को क्या provide कराएगा? options आपके सामने है जो भी इसका answer है मुझे comment करके बताओगी and इसका correct answer किसके student ने दिया है ये मैं कल के lecture में आपको बताओगी ठीके?